आज के इस वीडियो में मैं आपको थ्री डेली हैबिट्स या फिर थ्री डेली रिचुअल्स बताऊँगी आपकी मेंटल हेल्थ के लिए। अगर आप ये तीन चीज़ प्रैक्टिस करेंगे डेली तो आपकी मेंटल हेल्थ जो है वो स्टेबल बनी रहेगी और आपको अच्छा भी लगेगा। ठीक है, आपकी मतलब ख़राब मेंटल हेल्थ नहीं होगी। लेकिन ये तीन चीज़ें आपको डेली प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, ये तीन चीज़ क्या है? सबसे पहली बात तो एक्सेप्ट your self, ठीक है, feel proud of yourself. जब आप रोज़, चाहे आप जैसे भी दिखते हो, चाहे आप जो भी काम कर रहे हो, ठीक है, चाहे जो भी कंडीशन, जो भी सिचुएशन आपके साथ हो, पहली बात तो आपको एक्सेप्ट करना है कि हाँ मैं ऐसा ही हूँ और मैं ऐसी ही हूँ। जैसे अगर मेरी बात करें तो I am a very sensitive and emotional person. हालाँकि मैं अपने आप को पहले एक्सेप्ट नहीं कर पाती थी, मुझे ऐसा लगता था कि नहीं यार सेंसिटिव होना, इमोशनल होना जो है बड़ी ही ख़राब तरीके की बात है और ऐसे लोग वीक होते हैं। लेकिन the day I accepted myself कि ठीक है I am little sensitive, I am little emotional, तो उस दिन से मुझे कोई दिक्कत ही नहीं होती है। मैं तो खुद बोलती हूँ कि I am sensitive, I am emotional, ठीक है। तो पहली बात यह है कि आपको अपने आप को एक्सेप्ट करना है। आप चाहे जैसे भी हो, आप प्रैक्टिकल हो, सेंसिटिव हो, पॉजिटिव हो, जो भी हो, आपको अपने आप को एक्सेप्ट करना है। सेकेंडली, आपको अपने आप पे प्राउड फील करना है जो भी आप कर रहे हो। Do not speak negatively about yourself. बहुत सारे लोग होते हैं वो सुबह उठ के उनकी टेंशन शुरू हो जाती है, अपने आप में ही डिमोटिवेटेड हो जाते हैं क्योंकि वो अपने आप को ही नहीं एक्सेप्ट कर पाते और अपने आप के ही बारे में नेगेटिव बोलते हैं, ठीक है। अपने लिए तो देखो देखो नेगेटिव बोलने के लिए आपके लिए दुनिया पड़ी है, कम से कम तुम तो अपने आप के लिए पॉजिटिव बोलो। तो accept yourself and feel proud of who you are और what ever you are doing, ठीक है। पहली चीज आपको ये प्रैक्टिस करनी है। सेकेंडली, सेल्फ केयर। बहुत बार ऐसा होता है ना कि हम लोग पूरी दुनिया की भीड़ भाड़ में, काम में, फैमिली में और सब चीज़ों में, अपनी पर्सनल लाइफ में अपने आप को ही भूल जाते हैं, अपने आप की केयर करना ही भूल जाते हैं। तो self care is very important. हर किसी के लिए सेल्फ केयर अलग हो सकता है, किसी किसी के लिए सेल्फ केयर हो सकता है अपने लिए खाना बनाना, लेकिन जो लोग हॉस्टल वगैरह में रहते हैं या फिर you know जो लोग अलग रहते हैं अपने घर से, वो तो दो रोज़ ही खाना अपने लिए बनाते रहते हैं, ठीक है। तो सेल्फ केयर के भी अलग अलग फॉर्म हो सकते हैं, जैसे लड़कियाँ सैलून वगैरह जाती है, शॉपिंग जाती हैं। और मेरी अगर बात करें तो मैं एक I would like to you know have dinner और maybe lunch in a decent restaurant, तो वो मेरे लिए सेल्फ केयर का पार्ट है। किसी किसी के लिए सेल्फ केयर होता है you know एक मूवी देख के आना या कुछ भी। तो सेल्फ केयर अपने लिए टाइम ज़रूर निकाले, और वो अपने लिए टाइम आप कैसे भी निकाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको अपने लिए पाँच घंटे निकालना है। ऑब्वियसली आज की डेट में किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो अपने लिए दस घंटे निकालेगा। I completely understand. Self care आप दो मिनट में भी हो सकता है, चाहे वो सेल्फ केयर में आप किसी अच्छे दोस्त से बात कर सकते हैं, कोई मूवी देख सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं, बाहर घूमने जा सकते हैं, या फिर बाहर आप एक वॉक लेने जा सकते हैं, चाय पीने जा सकते हैं अकेले या किसी भी लव्ड वंस के साथ, ठीक है। तो वो सेल्फ केयर, अपने लिए अपनी केयर करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपको डेली प्रैक्टिस करना है अपनी अच्छी मेंटल हेल्थ के लिए। अपने साथ समय बिताना भी एक तरीके का सेल्फ केयर होता है। जब आप you know किसी से बात नहीं कर रहे हो, ठीक है, किसी से कुछ कह नहीं रहे हो, कोई सोशल मीडिया पे नहीं हो, अकेले अपने साथ बैठे हो, तो वो भी एक सेल्फ केयर का पार्ट होता है। तो जिस तरीके से भी आप अपनी सेल्फ केयर करना चाहते हैं वो ज़रूर करें। तीसरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है ग्रैटिट्यूड, ठीक है। आपके पास जो भी है लाइफ में, ठीक है, आपके पास जो भी है लाइफ में, चाहे वो जितना भी ऊपर वाले ने आपको दिया है, जिस भी चीज़ से आपको नवाजा है, हमेशा उसके लिए थैंकफुल होइए, ठीक है। उसके लिए हमेशा आप थैंकफुल होइए कि मेरे पास जो भी है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं, मुझे पता है कि अभी मैं बहुत क्लीशे बात कर रही हूँ कि आपके पास जितना है उतना तो और लोगों के पास नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप जब ग्रैटिट्यूड पेश करेंगे ना, जब आप थैंकफुल होंगे कि ठीक है मेरे पास जो भी है उसके लिए आप ग्रेटफुल होंगे, आप उस चीज़ को you know मानेंगे कि मुझे जितना मिला है वो ज़रूरी नहीं है कि वो और लोगों को भी मिला है, तो आपको ऑलरेडी अच्छा लगने लगेगा। क्योंकि अगर आप हमेशा कंप्लेन करते रहेंगे कि यार मुझे तो ये नहीं मिला, मुझे तो वो नहीं मिला, मेरे साथ तो ये नहीं हुआ, इसके पास तो ये है, मेरे पास तो ये नहीं है, तो आप हमेशा आपकी मेंटल हेल्थ ख़राब होती रहेगी, आप नेगेटिव फील करते रहेंगे, आपको अच्छा फील नहीं होगा। तो ग्रैटिट्यूड पेश करना या फिर थैंकफुल फील होना या फिर थैंकफुल अपने आप में फील करना या फिर गॉड को you know thanks करना for whatever you have is the best thing, ठीक है। तो ये कुछ ची-, तीन चीज़ें हैं जो आपको डेली एक्सरसाइज करनी है। ये तीन ऐसे रिचुअल है, बहुत सिंपल है, ये कोई बहुत टेक्निकल बातें नहीं है, ठीक है, बहुत सिंपल है। आपको ये ज़रूर तीनों चीज़ें करनी है रोज़ अपनी बेटर मेंटल हेल्थ के लिए। Till then bye, take care.